हेलो स्टूडेंट्स, आज हम गुंजन पाठमाला में एक नया चैप्टर शुरू करेंगे, Payal ka saahas। इस पाठ में एक लड़की होती है जो बहुत बहादुर है, बहुत साहसी है, उसका नाम है पायल। पायल एक हादसे में अपने हाथ खो देती है और उसके बनावटी यानी कि नकली हाथ लगाए जाते हैं। तो ऐसा उसके साथ कैसे हुआ वो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम चैप्टर की रीडिंग करेंगे। आप सभी को भी अपनी गुंजन पाठमाला निकालना है। पेज नंबर उनचालीस, थर्टी नाइन। पायल अलवर के एक गांव में रहती है। उसके घर के चारों तरफ हरे भरे खेत हैं। पायल बहुत हंसमुख बच्ची है। पढ़ाई के साथ साथ वह खेल कूद में भी सबसे आगे रहती है। पायल अलवर के गांव में रहती है। उसके घर के चारों तरफ हरे भरे खेत हैं। पायल बहुत हंसमुख बच्ची है। हंसमुख मतलब वो हमेशा खुश रहती है, प्रसन्न रहती है। पढ़ाई के साथ साथ वह खेल कूद में भी सबसे आगे रहती है। एक बार वह अपने भाई और मित्रों के साथ घर के बाहर छुपन छुपाई खेल रही थी। एक दिन पहले तेज आंधी आने से बिजली का खंभा उखड़ गया था। उसमें से बिजली का एक तार नीचे झूल रहा था। खेलते खेलते पायल के भाई का पैर उस पर पड़ गया। एक बार वह अपने भाई और मित्रों के साथ, फ्रेंड्स के साथ बाहर छुपन छुपाई खेल रही थी। एक दिन पहले बहुत तेज आंधी आई थी जिससे बिजली का खंभा उखड़ गया था और उसमें से एक तार जो है नीचे झूल रहा था। खेलते खेलते अचानक पायल के भाई का पैर उस पर पड़ गया। पायल ने तुरंत पास पड़ी हुई लकड़ी से तार हटाया और जोर से बोली, जल्दी भाग जा। तभी तार पायल के हाथों पर गिर पड़ा। उसके हाथ बिजली के तारों से चिपक गए और वह वहीं गिर पड़ी।
अन्य साथियों ने घबराकर शोर मचाया, बचाओ बचाओ। आवाज़ सुनकर खेत पर काम कर रहे कुछ लोग भागकर आए। पायल ने देख लिया कि बिजली का तार उसके भाई के पैरों पर आ गया है तो तुरंत उसने पास में पड़ी हुई एक लकड़ी से तार को हटाया और अपने भाई को कहा, जल्दी भाग जा। तभी तार पायल के हाथों पर गिर गया और उसके हाथ बिजली के तार से चिपक गए और वो वहीं गिर पड़ी। तो उसके जो फ्रेंड्स थे, उन सभी ने शोर मचाया, बचाओ बचाओ। तो उनकी आवाज़ सुनकर जो लोग खेत पर काम कर रहे थे, वो लोग तुरंत भागकर वहाँ आए। खेत पर काम कर रहे लोग वहाँ पर आ गए। पायल को देखकर वे समझ गए कि करंट से उसके हाथ जल गए हैं। तब तक पायल के माता-पिता भी आ गए थे। उन लोगों ने देखा कि पायल को करंट लगा है, उसके हाथ करंट से जल गए हैं, बिजली के तार से जल गए हैं। तब तक थोड़ी देर में पायल के मम्मी पापा भी वहाँ आ गए थे। वे उसे तुरंत अस्पताल ले गए। अस्पताल पहुंचकर डॉक्टर ने पायल की जांच की और बताया, करंट लगने से हाथ बहुत जल गए हैं। अब शायद वह इन हाथों से कुछ काम नहीं कर पाए। यह सुनकर पायल के माता-पिता उदास हो गए। वे उसे तुरंत अस्पताल ले गए, हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल पहुंचकर डॉक्टर ने पायल की जांच की और बताया कि करंट लगने से पायल के हाथ बहुत जल गए हैं और अब शायद वह इन हाथों से कुछ काम नहीं कर पाएगी। तो ये सब सुनकर पायल के माता-पिता बहुत उदास हो गए, दुखी हो गए। डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब क्या कहते हैं? हमें बच्ची के नकली हाथ लगाने होंगे। अब डॉक्टर साहब ने कहा उसके माता-पिता से कि हमें बच्ची के नकली हाथ लगाने होंगे क्योंकि उसके हाथ बहुत जल गए हैं। तो पिताजी ने क्या पूछा? फिर हमारी बच्ची अपने काम खुद कर पाएगी ना डॉक्टर साहब? पिता ने उदास होकर पूछा। पिताजी ने उदास होकर पूछा, फिर हमारी बच्ची अपने काम खुद तो कर पाएगी ना डॉक्टर साहब?
पायल सब सुन रही थी। तपाक से बोली, पिताजी, मैं ज़रूर सारे काम कर पाऊँगी, विद्यालय भी जाऊँगी और खूब पढ़ूँगी लिखूँगी। पायल पिताजी और डॉक्टर की बातें सुन रही थी और वह तुरंत से बोली, पिताजी, मैं ज़रूर सारे काम कर पाऊँगी और मैं School भी जाऊँगी और खूब पढ़ूँगी लिखूँगी भी। वो बहुत बहादुर लड़की है, बहुत साहसी लड़की है। उसके अंदर I can do जैसी फीलिंग है कि यस I can do, मैं सब कर सकती हूँ। इतनी हिम्मत वाली लड़की है वो पायल। अब बच्चों, आपको पेज नंबर थर्टी नाइन और फोर्टी की रीडिंग करना है। इसके आगे क्या होता है हम नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।